लैटिन अमरीकी देश ब्राज़ील में शानदार उत्पादन एवं विशाल स्टॉक होने से चीनी के वैश्विक बाजार मूल्य पर दबाव पड़ने लगा है। पिछले दिन मार्च डिलीवरी के लिए न्यूयॉर्क एक्सचेंज में कच्ची चीनी, रॉ शुगर के वायदा मूल्य में शून्य दशमलव दो सात सेंट या एक दशमलव एक दो प्रतिशत एवं लंदन एक्सचेंज में सफ़ेद चीनी, वाइट शुगर का वायदा भाव सात दशमलव दो शून्य डॉलर प्रति टन या एक दशमलव शून्य सात प्रतिशत घट गया। ब्राज़ील ने चीनी उद्योग की शीर्ष संस्था यूनिका के अनुसार जनवरी के पहले हाफ में देश के मध्य दक्षिणी क्षेत्र में चीनी का उत्पादन करीब एक सौ उनचास प्रतिशत उछलकर अड़तालीस हजार टन पर पहुंच गया। मालूम हो कि आमतौर पर वहां चीनी का उत्पादन सीजन दिसंबर में समाप्त हो जाता है, लेकिन इस बार गन्ना की भरपूर उपलब्धता के कारण जनवरी में भी क्रशिंग जारी है। यूनिका की रिपोर्ट के अनुसार 2023 से 24 के मार्केटिंग सीजन में 1 अप्रैल से 15 जनवरी तक वहां चीनी का उत्पादन 2022 से दो सीजन के मुकाबले 25.5 प्रतिशत बढ़कर 421 लाख टन के शीर्ष स्तर पर पहुंच गया। इस बार वहां एथेनॉल की तुलना में चीनी उत्पादन के लिए गन्ना का अधिक उपयोग किया जा रहा है। पिछले सीजन में 45.95 प्रतिशत गन्ना का इस्तेमाल चीनी निर्माण में हुआ था, जो इस बार बढ़कर उनचास दशमलव शून्य छह प्रतिशत पर पहुंच गया। हालांकि भारत में उत्पादन घटने तथा निर्यात पर प्रतिबंध लागू होने से चीनी के वैश्विक बाजार मूल्य में तेजी का माहौल बना हुआ था, मगर अब ब्राज़ील में रिकॉर्ड उत्पादन होने तथा भारत के उत्पादन में भी सुधार आने की संभावना बनने से कीमतों पर दबाव पड़ रहा है। वैसे निकट भविष्य में भारत से चीनी का निर्यात शुरू होने की उम्मीद नहीं है और विदेशों से इसके आयात की संभावना भी क्षीण पड़ गई है। इस्मा ने मध्य जनवरी तक चीनी का घरेलू उत्पादन पाँच दशमलव तीन प्रतिशत घटकर एक सौ उनचास दशमलव पाँच शून्य लाख टन रह जाने का आंकड़ा दिया है। इसी तरह उसने 2023 से 24 के पूरे मार्केटिंग सीजन में 325 लाख टन चीनी के उत्पादन का अनुमान लगाया है। उधर थाईलैंड में चीनी का उत्पादन 36 प्रतिशत लुढ़ककर 70 लाख टन पर सिमटने की संभावना व्यक्त की गई थी, मगर अब इसमें कुछ सुधार आने के आसार हैं। इससे वैश्विक स्तर पर चीनी की आपूर्ति की स्थिति थोड़ी बेहतर हो जाएगी। Bureau report, Market Times TV.